हाय फ्रेंड्स, मैं किरण और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे जो है स्वराज। गाइस, मैं यहाँ पे एक फ्रेश नोटिफिकेशन लेके आ चुका हूँ जो बल्कि निकल के आ रहा है Intelligence Bureau में। तो गाइस, यहाँ पे आपको पोस्ट जो मिलेगी बहुत अच्छी यहाँ पे पोस्ट मिलेगी। अगर आप सिर्फ आठवीं पास हो, दसवीं पास हो, या आपने बारहवीं किया है, ग्रेजुएशन किया है, या आपने डिप्लोमा या पीजी कैंडिडेट्स हो, तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। पोस्ट की यहाँ पे बात करते हैं गाइस, तो 318 यहाँ पे पोस्ट के ऊपर भर्ती निकल के आ रही है और इसके जो आवेदन है 23 फरवरी से चालू होने वाले हैं, जो बल्कि इसकी अंतिम डेट है वो 24 अप्रैल है। तो आपको बड़ा समय मिल रहा है यहाँ पे, ठीक है गाइस। तो बस आपको अच्छे से जब इसका फॉर्म चालू हो जाएगी, आवेदन आपको बहुत अच्छे से करना है, ठीक है। तो फिलहाल आप इसके डिटेल्स के बारे में यहाँ पे डिस्कस करते हैं जो नोटिफिकेशन के बाद है गाइस, Intelligence Bureau की तरफ से निकल के आया था। क्योंकि गाइस ये जो Intelligence Bureau ने जो रिक्रूटमेंट अभी फ़िलहाल का ऐलान किया है, तो ये ऑलरेडी जो न्यूज़पेपर है उसमें आया है, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में, तो वो भी हम आपको बता देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं, आपको यहाँ पे सब कुछ जानकारी, सभी प्रकार की जानकारी मिलेगी नोटिफिकेशन में, AGE LIMIT के बारे में, यहाँ पे कौन से कौन से पोस्ट आपको मिल रहे हैं, तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, ठीक है। तो आप बने रहे हमारे साथ। वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और उसके साथ ही बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन जल्द से जल्द मिल सके। तो आइए और देखते हैं इस नोटिफिकेशन को बहुत अच्छे से जो बल्कि निकल के आ रहा है, Intelligence Bureau रिक्रूटमेंट 2019। तो आप बने रहे हमारे साथ। तो गाइस, जैसे आप हमारे होम स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ये जो रिक्रूटमेंट हो रही है guys, Intelligence Bureau, Ministry of Home Affair, Government of India, New Delhi से हो रही है। जिसमें सबसे पहले बात करते हैं गाइस, ये 23 फरवरी से ले जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर है गाइस उसमें छपवा के आया था, जैसे आप हमारे होम स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हो। यहाँ पे बात करते हैं गाइस, तो यहाँ पे 318 की पोस्ट के ऊपर अभी वैकेंसी आई है, जिसमें डेप्यूटी कलेक्टर के लिए यहाँ पे सबसे पहले गाइस बहुत अच्छा आपको यहाँ पे मौका मिल रहा है। एलिजिबिलिटी की बात करते हैं यहाँ पे, अगर आप तो जैसे आप हमारे होम स्क्रीन के देख पा रहे हो, ठीक है, इन्होंने बताया बहुत अच्छे से आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। अगर आप बैचलर डिग्री होल्डर हो इन इंजीनियर या बीए या बीटेक आपने किया है या बीएससी किया है अपने इंजीनियरिंग में, तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो, जिसमें आपको कम से कम 12 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और इसमें आपको कम से कम थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस होना चाहिए जीपीएस, जीआईएस, ग्राउंड सेगमेंट और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट स्किल के लिए, ठीक है। और यहाँ पे बात करते हैं सेकंड पोस्ट की, तो यहाँ पे सीनियर अकाउंटिंग ऑफिसर जिसमें आपको दो पोस्ट मिल रहे हैं, ग्रुप ए, ठीक है, non ministry in pay band three और जो आपकी पेमेंट होगी गाइस पंद्रह हज़ार छः सौ से लेके उनचालीस हज़ार सौ तक, जिसमें आपका ग्रेड पे छः हज़ार छः सौ रुपये होगा, जो बल्कि लेवल सेवन के बराबर आपको मिलेगा। और यहाँ पे बात करते हैं तो अगर आप बैचलर डिग्री के अगर आप होल्डर हो, कौन से भी स्ट्रीम से अगर आपने किया है तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो, ठीक है। थर्ड पोस्ट के बारे में यहाँ पे बात करते हैं गाइस, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे थर्ड पोस्ट जो है Senior Research Officer, जिसमें आपको दो पोस्ट मिल रहे हैं और आपकी जो तनख्वाह होगी गाइस पंद्रह हज़ार छः सौ ले छः सौ से लेके उनचालीस हज़ार सौ तक आपकी पेमेंट जा सकती है, जिसमें आपको ग्रेड पे मिलेगा छः हज़ार छः सौ रुपये का लेवल ग्यारह के बराबर, ठीक है। तो इसमें प्रमोशन वगैरह का भी चांसेस है, बहुत अच्छा ही आपको यहाँ पे मौका मिल रहा है। तो अगर आपने बस होल्डिंग मतलब आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, ग्रेजुएशन किया है, तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मास्टर डिग्री इन इकोनॉमिक्स इन्होंने मांगी गई है, स्टैटिस्टिक्स, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, मैनेजमेंट और कॉमर्स अगर आपने किया है तो भी आप इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पे देखते हैं फोर्थ पोस्ट जो है सिक्योरिटी ऑफिस टेक्नीशियन, जिसमें आपको छः पोस्ट मिल रही है। पेमेंट की बात करते हैं इस पंद्रह हज़ार छः सौ से लेकर उनचालीस हज़ार सौ तक आपकी पेमेंट जा सकती है और यहाँ पे आपको जो ग्रेड पे मिलेगा वो पाँच हज़ार चार सौ आपको मिलेगा लेवल दस के बराबर। तो यहाँ पे degree in engineer, electronics communication engineer और एमएससी इन फिजिक्स और केमिस्ट्री अगर किया है तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो, जिसमें तीन साल का आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे बात करते हैं गाइस, तो यहाँ पे जो नेक्स्ट पोस्ट है उसके बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट पोस्ट जो है गाइस वो Deputy Central Intelligence Officer, ठीक है, जिसमें एक ही पोस्ट मिल रहा है आपको। यहाँ पे पेमेंट की बात करते हैं तो गाइस आपकी पेमेंट जो होगी पंद्रह हज़ार छः सौ से लेके उनचालीस हज़ार सौ तक, जिसमें आपको ग्रेड पे दिया जाएगा पाँच हज़ार चार सौ रुपये, ठीक है। और यहाँ पे bachelor degree in engineer, BE और बीटेक और बीएससी इन इंजीनियर अगर आपने किया है तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो, जिसमें तीन साल का इन्होंने एक्सपीरियंस मांगा गया है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे जो छठवा है गाइस वो Deputy Central Intelligence Officer, जिसमें आपको सात पोस्ट मिल रहे हैं। आपकी जो तनख्वाह होगी पंद्रह हज़ार छः सौ से लेके उनचालीस हज़ार सौ तक, आपको यहाँ पे ग्रेड पे मिलेगा पाँच हज़ार चार सौ के रुपये, जिसमें लेवल टेंथ के बराबर होगा, ठीक है। और यहाँ पे बात करते हैं अगर आप bachelor degree for in engineer, B tech, B E, B S C engineer, तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। पर इसमें जो आपका थोड़ा बहुत स्किल्स होना चाहिए, mobile application development, network Administration and security, software development, cyber security, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पे बताया है, जैसे आप हमारे होम स्क्रीन पे देख पा रहे हो, तो ये आपको बहुत अच्छे से यहाँ पे देखना है और अगर आपने किया है तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। यहाँ पे बात करते हैं सातवीं जो पोस्ट है Assistant Central Intelligence Officer के लिए, जिसमें आपको 54 वैकेंसी मिल रही है, ठीक है। और यहाँ पे आपकी जो पे स्केल होगी 47,600 से लेके 1,51,000 आपकी तनख्वाह हो सकती है, ठीक है। मैट्रिक लेवल 8 के बराबर आपको यहाँ पे बहुत अच्छी तनख्वाह मिल रही है। और बेसिक की बात करते हैं गाइस यहाँ पे तो बहुत अच्छा है गाइस, मतलब अगर आपने सिर्फ डिग्री होल्डर हो और यहाँ पे आपने दो साल का एक्सपीरियंस लिया है सिक्योरिटी और इंटेलिजेंट वर्क से, तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। आठवीं जो पोस्ट है गाइस वो असिस्टेंट Security Officer टेक्नीशियन के लिए, जिसमें आपको 12 पोस्ट मिल रहे हैं। पे स्केल की यहाँ पे बात करते हैं गाइस 9,300 से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये आपकी पेमेंट होगी, जिसमें आपको ग्रेड पे मिलेगा चार हज़ार छः सौ रुपये का लेवल सात के बराबर, ठीक है। और इसमें बताया है गाइस कि अगर आप सिर्फ दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस है, फिर मतलब प्रैक्टिकल फील्ड एक्सपीरियंस है, तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। और यहाँ पे गाइस अगर आपने diploma in electric electronics communication BSc किया है इन फिजिक्स और केमिस्ट्री में, तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। नौवीं जो पोस्ट है गाइस, नाइन्थ जो है असिस्टेंट Security Officer जनरल, जिसमें आपको दस पोस्ट मिल रहे हैं। पे स्केल की यहाँ पे बात करते हैं नौ हज़ार तीन सौ से लेके नौ हज़ार तीन सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ और यहाँ पे आपको ग्रेड पे मिलेगा चार हज़ार छः सौ रुपये का। अगर आप सिर्फ सिर्फ और सिर्फ गाइस, ठीक है, बैचलर डिग्री होल्डर हो, बीएससी बीकॉम किसी से किसी भी स्ट्रीम से आपने किया है, तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। और दो साल का इसमें आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बताया गया है। टेंथ जो पोस्ट है गाइस वो है पर्सनल असिस्टेंट, जिसमें आपको सात पोस्ट मिल रहे हैं। पे स्केल नौ हज़ार तीन सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ और आपका जो ग्रेड पे होगा गाइस भर्ती होने के बाद चार हज़ार छः सौ। और अगर आपने गाइस ये जो भर्ती आ रही है पर्सनल असिस्टेंट स्टेनोग्राफर्स के लिए है, जिसमें सबसे पहले बात करते हैं क्वालिफिकेशन थी, इन्होंने क्वालिफिकेशन बताया है। अगर आपने सिर्फ बैचलर डिग्री होल्डर हो तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो, ठीक है, या आपने बारहवीं भी किया है तो भी आप इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हो। इलेवेंथ पोस्ट है गाइस वो है रिसर्च असिस्टेंट, जिसमें दो पोस्ट मिल रहे हैं। पे स्केल की यहाँ पे बात करते हैं नौ हज़ार तीन सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ, जिसमें आपकी जो पे ग्रेड पे होगी चार हज़ार दो सौ होगी। अगर आपने सिर्फ यहाँ पे मास्टर डिग्री किया economics, statistic, business administration, management और कॉमर्स से, तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। नंबर वन यहाँ पे बात करते हैं क्वालिफिकेशन एज SSC in case candidates otherwise will qualify. ठीक है, तो इन्होंने बताया, तो आप ट्राई ज़रूर कर लेना। बारहवीं जो पोस्ट है जिसमें 26 वैकेंसी आपको मिल रही है। पे स्केल की बात करते हैं गाइस, तो यहाँ पे आपको अकाउंटेंट्स की पोस्ट मिल रही है। पे स्केल की बात करते हैं नौ हज़ार तीन सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ, जिसमें आपकी जो ग्रेड पे मिलेगा आपको चार हज़ार दो सौ रुपये का। ठीक है, अगर आप खुद बैचलर डिग्री होल्डर हो तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो, या आपने सिर्फ बारहवीं किया है तो भी आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। फीमेल स्टाफ नर्सिंग के लिए जिसमें एक पोस्ट मिल रही है नॉन मिनिस्ट्री के लिए, और यहाँ पे बात करते हैं पेमेंट के पाँच हज़ार दो सौ से लेके बीस हज़ार दो सौ तक ग्रेड पे मिलेगा आपको दो हज़ार आठ सौ का। और यहाँ पे बात करते हैं period of ordinated not to be extend three years. ठीक है, ये फीमेल की है तो इसमें सिर्फ महिला ही अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, चौथावी फोर्टीन जो पोस्ट है केयरटेकर की है जिसमें चार पोस्ट मिल रही है। पे स्केल की बात करते हैं गाइस, तो यहाँ पे आपको उनतीस हज़ार दो सौ से लेके नब्बे हज़ार तक आपकी सैलरी जा सकती है। और अगर आपने बारहवीं किया है और थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है पाँच या छः साल का, तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। जूनियर Intelligence Officer, इसमें आपको 167 पोस्ट मिल रहे हैं और यहाँ पे आपकी जो पेमेंट होगी गाइस पाँच हज़ार दो सौ से लेके बीस हज़ार दो सौ। और यहाँ पे बात करते हैं अगर आपने सिर्फ बारहवीं पास हो फिजिक्स केमिस्ट्री से तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। ठीक है, तो ये गाइस बहुत अच्छा मौका है जिसने बारहवीं किया है। 167 पोस्ट यहाँ पे मिल रहे हैं जूनियर Intelligence Officer के लिए। ठीक है, तो ये आपको बहुत अच्छा यहाँ पे मौका मिल रहा है, तो मौके पे ज़रूर चौका लगाना है। सोलहवीं जो पोस्ट है वो कुक की है जिसमें आपको 11 पोस्ट मिल रहे हैं। पे स्केल की यहाँ पे बात करते हैं गाइस, तो यहाँ पे इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके सत्तर हज़ार तक आपकी पेमेंट जा सकती है। और यहाँ पे क्वालिफिकेशन के बारे में बात करते हैं, अगर आप आठवीं पास हो तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। ठीक है, सेवनटीन जो पोस्ट है गाइस वो नर्सिंग ऑर्डर के लिए, जिसमें आपकी जो पे स्केल होगी पाँच हज़ार दो सौ से लेके बीस हज़ार दो सौ, जिसमें आपको ग्रेड पे मिलेगा उन्नीस सौ रुपये का। अगर आप सिर्फ दसवीं या बारहवीं पास हो तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। ठीक है, तो इन्होंने यहाँ पे थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस मांगा है, तो अगर आप एक्सपीरियंस है, है आपके पास तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। और जो लास्ट पोस्ट है गाइस एटीन प्रिंटिंग प्रेस ऑपरेशन, जिसमें एक पदक मिल रहा है आपको, वन पोस्ट मिल रही है, तीस हज़ार आपकी जो पेमेंट होगी गाइस उन्नीस हज़ार, सॉरी गाइस उन्नीस हज़ार आपकी पेमेंट होगी, उन्नीस हज़ार से लेके तिरसठ हज़ार दो सौ तक आपकी पेमेंट जा सकती है। तो बहुत अच्छा आपको यहाँ पे मौका मिल रहा है, अगर आप सिर्फ दसवीं बारहवीं पास हो तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर आवेदन कर सकते हो। आवेदन गाइस आपको ऑनलाइन माध्यम से ही करना है। इसके जो ऑनलाइन प्रोसेस है गाइस, ये जो प्रक्रिया है ये तेईस तारीख से चालू होने वाली है ऑनलाइन वाली। तो जैसे ऑनलाइन आप आवेदन जो है गाइस तेईस तारीख से कर सकते हो। वीडियो अच्छे लगे तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्त लोग के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।